chhattisgarh में शराबबंदी को लेकर रायपुर से आबकारी मंत्री Kawasi Lakhma का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने दो ट्रक लहजे माफ कीजिएगा, उन्होंने दो टूक लहजे में कहा कि बस्तर में शराबबंदी का सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि वहां पूजा पाठ से लेकर परंपराओं में शराब का अलग ही महत्व है। वहीं पूरे प्रदेश में शराबबंदी को लेकर कहा कि अभी इसे लेकर कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। दरअसल शराबबंदी के अध्ययन के लिए गठित समिति बिहार के दौरे पर रवाना हुई है। इससे पहले समिति के सदस्य कुछ और राज्यों का दौरा कर चुके हैं। वहीं Kawasi Lakhma ने जहां भाजपा पर शराबबंदी के नाम पर झूठ बोलने और राजनीति करने का आरोप लगाया, इस पर भाजपा सांसद सुनील सोनी ने लखमा के बयान पर कहा कि अगर congress सरकार को शराबबंदी नहीं करनी थी तो गंगाजल हाथ में लेकर कसम क्यों खाई। सरकार माताओं बहनों के साथ धोखा कर रही है।
आज वो बात बोलना जल्दीबाजी होगा। जो रिपोर्ट आएंगे, समीक्षा होगा, किस प्रकार से होगा, वो और समय लगेगा। अभी मिजोरम भी जाना है ना, तो इसलिए हमारा अधिकारी लोग, हमारे विधायक लोग गए, फिर सरकार के पास आएगा, उस समय सरकार जो भी निर्णय लेगा वो ऐसा होगा। लेकिन बस्तर के बारे में हमेशा हम लोग बोलते हैं बस्तर में कि वहाँ के लोग देवी देवता पूजा पाठ में दारू बिना नहीं करते, इसलिए बस्तर का नियम अलग होगा। वह बंद होना सवाल ही नहीं है। वो आदिवासी लोग हैं, अपना हिसाब से उन लोग वहाँ पांचवी अनुसूची है, वो पंचायत तय करेगा किस प्रकार का करना।
तो गंगाजल हाथ में लेके कसम क्यों खाए? वोट लेने के लिए। जब चुनाव आता है तब वो नए नए वादे करते हैं, नए नए प्रलोभन सामने में लाते हैं। और लोकतंत्र के अंदर में चुनाव जो है वो होली का पर्व नहीं है। चुनाव जो है वो शपथ और निष्ठा और लोग कतार लगाकर जब वोट डालने जाते हैं तो विश्वास के साथ में जाते हैं। किसी माता बहनों का किसी के विश्वास को तोड़ना, मैं इसको अपराध मानता हूं। और चार साल, सवा चार साल बाद अगर सरकार कहती कि शराबबंदी करना संभव नहीं है तो ये एक बेईमानी है, अपराध है। और सरकार को इस अपराध के कटघरे पर इसी साल जो होने वाले चुनाव में जनता खड़ा करेगी।